आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Question है हमारे पास, given the parametric equations x equal to f t, y equal to g t, then d square y upon d x square equals. आपको d square y upon d x square find करना है यहाँ पर, और x और y जो है आपके पास t के टर्म्स में है ना, जो गिवन कंडीशन है, x है आपके पास f t, t की टर्म में और y जो है वो भी t की टर्म में। इसका मतलब ये पैरामेट्रिक इक्वेशन है। अब पैरामेट्रिक इक्वेशन में जो डिफरेंशिएशन आपके पास होता है, है ना, dy by D x के लिए फॉर्मूला हुआ करता है हमारे पास, dy by D x equal होता है किसके, आप सिंपल क्या करो, पहले तो y का t की टर्म में या y का t के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन कर लो एंड x का भी t के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन कर लें, और क्या कर लें, सिंपल डिवाइड कर लें। अगर आप dy by D t में dx by d t divide करते हैं तो आपके पास क्या आ जाता है, dy by D x आ जाता है। क्लियर, यही फॉर्मूला होता है हमारे पास। अब हमको क्या बोला हुआ है, हमको यहाँ पर d square y upon d x square बोला हुआ है, ठीक है। तो देखें आप क्या करेंगे, आपको जब डबल डिफरेंशिएशन करना है d square y upon d x square, तो इसका क्या मीनिंग है, इसका मीनिंग है dy by D x का differentiation with respect to x. तो d by D x, अब dy by D x किसके इक्वल है, dy by D x जो है आपके पास वो है dy by d t upon d x by d t के इक्वल। क्लियर। अब यहाँ पे जो आपने देखो ये जो फॉर्मूला नंबर वन था, इसमें जो चीज़ अप्लाई की थी वही चीज़ हम यहाँ पर अप्लाई करने वाले हैं। सिंपल आप क्या कर रहे थे यहाँ पर देखो, आपके पास जो फंक्शन था है ना, ये जो फंक्शन था इसका आप पहले क्या कर रहे थे, ऊपर तो टी के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन, फिर जिसके रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन करना है उसका भी टी के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन कर रहे थे, यही कर रहे थे ना। तो वही सेम चीज़ यहाँ भी अप्लाई कर सकते हैं। पहले तो ये जो पूरा फंक्शन है इसका मैं टी के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन कर लूँ और अपॉन में क्या कर लूँ, जो नीचे की तरफ जिसके रेस्पेक्ट में आप डिफरेंशिएशन कर रहे हो मतलब एक्स, इसका क्या कर लूँ, टी के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन कर लूँ। क्लियर, देखें आप इसको, और सिंपल ऐसे भी बोल सकते हैं, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। देखो फॉर्मूला होता है हमारे पास, ये मैं बता दूँ आपका, आपके पास जो फॉर्मूला होता है ये d by d x, simple मान लो चल रहा है यहाँ पर आपके पास जेड, तो मैं इसको कैसा लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ d z by d t into d t by d x. ये जो d z by d x है इसको मैं सेम ऐसे लिख सकता हूँ। क्लियर, तो यही चीज़ मैं यहाँ पर अप्लाई करूंगा। देखें आप, आपके पास एल एच एस में तो चल ही रहा है यहाँ पर d square y upon d x square, दोनों में से किसी भी कंसेप्ट से आप समझ सकते हैं। फर्स्ट वो जो आपके पास था है ना, ये जो फर्स्ट इक्वेशन में था इससे भी, और ये जो लिखा है इससे भी एक ही बात है दोनों। D square upon d x square या d square y upon d x square कैसा बनेगा, देखो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ है ना, ये डी बाई ऐसा ही तो बन रहा है, ये अंदर वाला पूरा जेड हो गया आपके लिए। तो d z by d t मतलब डी बाई डी टी और जेड कितना है, जेड तो ये अंदर वाली वैल्यू है ना, मतलब d y by d t upon d x by d t.
Into d t by d x, ठीक है, तो ये d t by d x. तो अगर आप इससे देख रहे हैं तो इससे तो समझ ही लिया हमने, ऊपर वाले फॉर्मूले से इक्वेशन वन से देखेंगे तब भी यही बनेगा, है ना। अभी समझा रहा था मैं आपको, जिसका आप डिफ्रेंशिएशन कर रहे हो उसका तो टी के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन करें तो वही किया देखो आपने, जिसका आप डिफ्रेंशिएशन करना था उसका तो टी के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन कर लिया, और अपॉन में क्या है, अपॉन में नीचे वाले का differentiation with respect to t. तो अपॉन में देखो ये नीचे जाएगा तो क्या बनेगा, डिनोमिनेटर में जाएगा तो d x by d t बनेगा, तो सेम ही बात है, है ना। आप वैसे समझे ऐसे समझे एक ही बात है। अब देखो यहाँ पर हम इसको सॉल्व करने के लिए क्या करते हैं, यू अपॉन वी का फॉर्मूला लगा लेते हैं, क्लियर। तो एल एच एस में तो मेरे पास चल रहा है यहाँ पर d square y upon d x square equal to u upon v का फॉर्मूला लगाएंगे आप, तो यू अपॉन वी का डिफ्रेंशिएशन में क्या करते हैं, डिनोमिनेटर में तो होता है वी स्क्वायर, फिर आपके पास आप क्या करते हो, वी को ड्रॉप करते हो नीचे वाले को, यू का डिफ्रेंशिएशन करते हैं ऊपर वाले का, तो ऊपर वाले का टी के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन क्या होगा, ये होगा d square y upon d t square, clear, minus फिर हम यू को ड्रॉप करते हैं और वी का डिफ्रेंशिएशन, तो नीचे वाले का आप टी के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन करोगे तो ये बनेगा d square x upon d t square. Formula होता है आपके पास डिनोमिनेटर में वी स्क्वायर, वी को ड्रॉप करके यू का डिफ्रेंशिएशन माइनस यू को ड्रॉप करके वी का डिफ्रेंशिएशन, वही किया आपने। और ये जो आपके पास d t by d x इसको मैं रेसिप्रोकल में d x by d t ऐसा भी लिख सकता हूँ, क्लियर। तो इस टाइप का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा, बिल्कुल देख लें आप। ऊपर तो वैल्यू चल रही है आपके पास d x by d t के साथ d square y upon d t square minus d y by d t के साथ चल रहा है हमारे पास d square x upon d t square, और डिनोमिनेटर में ये सेम वैल्यू, ये टू पावर है, ये वन पावर है, तो d x by d t पर हो गई हमारे पास थ्री पावर, ठीक है। तो ये ऑप्शन में देख लें आप, d x by d t के साथ d square y upon d t square है ना, ये सेकंड ऑप्शन में देखो, ठीक है, यहाँ पर भी है, यहाँ भी है, लेकिन यहाँ वैसे तीन टर्म चल रही, थर्ड में भी नहीं है ना, सेकंड में आ रहा है। फिर पीछे भी यही है, d y by d t के साथ देख लो आप, d square x upon d t square, और डिनोमिनेटर में तो d x by d t का होल क्यूब चल ही रहा है, तो option number second is correct option.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।